ये जो तुम्हारे इस तरीके के जो तुम्हारा अंदर जो होते हैं ना, ये मॉलिक्यूल्स, अंदर वाले जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से पोलराइज्ड हो जाते हैं, ठीक है ना। So these are the polarised molecules. Good evening everyone, प्यारे बच्चों, good evening to all of you. हम्म, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का सेशन। तो जल्दी से आ जाओ भाई सारे लोग। <clears throat> देखो आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी का कुछ कॉन्सेप्ट ऐसा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमने आपको पाँच पॉइंट्स मैंने आपको पहले बताए थे, जिनमें मैंने आपको दो पॉइंट्स बोले थे कि आप लोग खुद भी पढ़ करके आइएगा, और एक पॉइंट जो था वो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका था। तो electrostatics ऑफ कंडक्टर्स इस हेडिंग के अंतर्गत हम लोग पढ़ रहे थे। पहला पॉइंट हम लोगों ने पढ़ा था inside a conductor electrostatic field is zero, ये भी हम लोगों ने प्रूफ किया था उस दिन और ये भी हम लोगों ने सीख लिया था। दूसरा तुम्हारा पॉइंट था at the surface of charge electrostatic must be perpendicular, तो इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर होती है किसी चार्ज के सरफेस पे, मैंने दूसरा पॉइंट आप लोगों को वो बताया था। तीसरा तुम्हारा था कि किसी कंडक्टर के वॉल्यूम में, किसी कंडक्टर के वॉल्यूम में बल्क में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल होता है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है ना, वो कांस्टेंट होता है। मनीष गुड इवनिंग, <clears throat> ठीक है। और जो तुम्हारा, अ, पांचवा पॉइंट था electric field at the surface of charge conductor, किसी भी चार्ज के सरफेस पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है चार्ज कंडक्टर के, वो मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ जब मैंने आपको गॉस लॉ बताया था, ठीक है। तो ये चीज़ गॉस लॉ से आप लोगों को पढ़ लेनी है, वो याद रखिएगा। याद करो मैंने E is equal to sigma upon epsilon naught बताया था। सरफेस चार्ज डेंसिटी और एप्सिलॉन not के टर्म्स में मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल के दिखाई थी, दो प्लेटों के बीच में, दो प्लेटों के इधर उधर, I hope so याद आ गया होगा। उसके बाद तुम्हारा जो है ये, उसके बाद तुम्हारा छठवां पॉइंट आ जाता है, ये है, ये तुम्हारा सिक्स पॉइंट है, कह रहा है कि surface charge density is different at different points. मान लेते हैं कि अगर किसी कोई एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है कहीं पर, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड पहले से बनी हुई है, ठीक है, पहले से वहां से इलेक्ट्रिक फील्ड है सेटअप, ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है जो दिखाई गई है ग्रीन कलर की लाइन से, हमने इसमें ला करके एक मेटालिक कंडक्टर को रख दिया। मान लेते हैं कि मेटालिक कंडक्टर कुछ इस तरीके का है, इसके बीच का जो पोर्शन है वो खोखला है, खोखला हॉलो है, ठीक है। तो एक चीज तो मैंने आपको बताई थी, हमेशा मैं आपको लोगों को बताता हूं कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ऐसे करके दिखाई गई है तो हमेशा मान के चलना कि इस तरफ पॉजिटिव रखा होगा, इस तरफ कहीं नेगेटिव रखा होगा, ठीक है। और अगर इसके बीच में मान लीजिए, जैसे इस तरीके से मैं बताता हूं आप लोगों को कि यहाँ पर ऐसे करके अगर तुम्हारी हो, अगर कहीं पर इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड जा रही है तुम्हारी ऐसे करके, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे करके जा रही है, और अगर उसके बीच में अगर आप कोई भी बॉडी अगर आप रख देते हैं, कोई अगर आप कोई वस्तु रख देते हैं इस तरीके से, तो वो मेटल वाली जो वस्तु है या नॉन मेटल है, मतलब कंडक्टिंग है या नॉन कंडक्टिंग है, कोई मैटर नहीं करता। तो क्या होता है कि इसके अंदर से चार्ज तुम्हारे पोलराइज होकर के पॉजिटिव की ओर कौन आएंगे, नेगेटिव। तो सामने इस तरफ तुम्हारा नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाता है ऐसे करके, और इस तरफ तुम्हारा अगर पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन इस तरफ शिफ्ट हो गए हैं तो तुम्हारा यहाँ पर ऐसे करके तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज ऐसे ऐसे करके डेवलप हो जाता है।
तो किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर हम लोग किसी मेटल को, किसी भी मेटल को या नॉन मेटल, नॉन मेटल मतलब एक ऐसे इंसुलेटर्स जो एक विशेष उनको नाम दिया जाता है डाइलेक्ट्रिक, ठीक है, अगर उनको हम रख दें तो कुछ इस तरीके से चार्ज जो होता है वो उनके सरफेस पे पोलराइज हो जाता है। ये polarization क्या होता है? polarization का मतलब होता है, ठीक है, हाँ, polarization का मतलब होता है कि चार्जेस का सेपरेट हो जाना। आजकल इंडियन पॉलिटिक्स में एक नाम यूज होता है, एक वर्ड यूज होता है polarization. जैसे कुछ भारतीय राजनीतिक पार्टियां हैं वो polarization पे विश्वास रखती हैं। भारत देश में, हमारे भारत देश में चारों धर्मों के लोग रहते हैं, बल्कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन भी रहते हैं, पारसी भी रहते हैं, हर तरीके के लोग रहते हैं, ठीक है। मगर कुछ राजनीतिक पार्टियां अपनी रोटी सेकने के लिए, अपने फायदे के लिए वो लोग कोई जो एरिया बाहुल्य होता है जहां पर जैसे कि हिंदू और मुस्लिम भाई दोनों लोग रहते हैं एक साथ, तो वो कुछ ऐसा करेंगे जिससे कि हिंदू और मुस्लिम दोनों अलग-अलग हो जाएं। इसको बोलते हैं अलग-अलग होने को polarization. तो इसी को बोलते हैं हिंदी में ध्रुवीकरण, ठीक है। तो ये वही चीज एकदम यहाँ पर भी होती है एटम के अंदर, ठीक है, या किसी भी बॉडी के अंदर। जब कभी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में इसको रख दिया जाता है तो चार्जेस जो होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं। ऐसे चार्ज को बोलते हैं इंड्यूस्ड चार्ज। क्या बोलते हैं? इंड्यूस्ड चार्ज हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज है। अच्छा, अब हमने क्या किया है, ध्यान से जरा देखिएगा इस तरीके से ऐसे करके। हाँ, हमने यहाँ पर एक मेटल की कोई एक बॉडी रख दी है, मान लीजिए मेटल की ये बॉडी है इस तरीके से, और उसके अंदर जो है ना खोखला है, आधा हिस्सा थोड़ा बहुत मतलब खोखला भी है। तो जैसे ही मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड में इसको रखा यहाँ पर, जैसे ही मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड में इसको यहाँ पर रखा, तो होता क्या है कि इसके इस वाले सिरे के सामने यहाँ पर ये नेगेटिव वाला जो चार्ज है ना वो तुम्हारा पोलराइज हो जाता है, और ये वाला जो चार्ज है ना यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर पोलराइज हो जाता है, ऐसे करके आ जाता है। अब हम लोगों को ये बताना है यहाँ पर कि electric surface charge density, surface charge density का मतलब सिग्मा, तो सिग्मा की जो वैल्यू है वो इसके सरफेस पे अलग-अलग जगह अलग-अलग होती है। अगर ये, अगर ये जो बॉडी है, अगर ये जो बॉडी है ये इररेगुलर शेप की है, टेढ़ी मेढ़ी, मतलब ऐसे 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 अदरक के आकार की है, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी हर जगह अलग-अलग होगी, सरफेस चार्ज डेंसिटी अलग-अलग होगी, ठीक है। कैसे? हम लोग जानते हैं कि जो सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है, सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है वो तुम्हारा होता है charge upon area, charge upon area, ठीक है ना। हाँ, surface charge density, surface charge density, ठीक है। तो चार्ज अपॉन एरिया इसका आ, मतलब वो होता है, क्या होता है, फॉर्मूला होता है। आप सोचिएगा कि ये जो बॉडी है तुम्हारी, क्या यहाँ पर अगर हम लोग इसके अगर हर जगह पर अगर हम लोग निकालना चाहें, हर जगह पर बोले तो हर जगह पर अगर हम लोग सिग्मा की वैल्यू निकालना चाहें तो देखिएगा एक्चुअली में जब कोई तुम्हारा इस तरीके का शेप होता है या फिर कोई ऐसा शेप होता है ऐसे करके ऐसे करके, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो जो तुम्हारा यहाँ पर एक छोटा सा अगर हम लोग ऐसे करके हिस्सा ले लें इसको ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके अगर हम लोग ध्यान से देखें, ऐसे करके जो हम लोग अगर यहाँ पर ध्यान से देखें, ऐसे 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 करके, तो ये जो तुम्हारा कर्व होता है ना, ये जो कर्व, इस कर्व की जो रेडियस होती है वो होती है कम। जिसकी रेडियस कम होगी वो एरिया भी तुम्हारा छोटा होगा, वो एरिया भी तुम्हारा छोटा होगा, ठीक है ना, वो एरिया भी तुम्हारा छोटा होगा। और ये जो तुम्हारा कर्व है वो तुम्हारा बड़ा है, तो तुम्हारा कर्व बड़ा है तो इसकी रेडियस भी तुम्हारी बड़ी होती है। इसको बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना, तो इसको हम लोग बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। अच्छा, दूसरी चीज, तो यहाँ पर जो तुम्हारा एरिया है ना वो तुम्हारा लार्ज है, तो तुम्हारा एरिया लार्ज है। अब आप ये सोचिए कि जहां पर एरिया कम होगा और चार्ज तुम्हारा कांस्टेंट है, चार्ज तुम्हारा कांस्टेंट है, अगर तुम्हारा एरिया, अगर एरिया कम है तो ऑब्वियस सी बात है कि सिग्मा की वैल्यू ज़्यादा होगी, और अगर चार्ज अपॉन एरिया की वैल्यू हम लोग कहेंगे अगर एरिया ज़्यादा है, एरिया अगर ज़्यादा है तो तुम्हारी सिग्मा की वैल्यू डाउन होगी, मतलब कम होगी। तो यहाँ से एक चीज़ हमको पता चल जाती है, एक चीज़ हमको पता चल जाती है कि जहाँ पर रेडियस ऑफ कर्वेचर, जहाँ पर रेडियस ऑफ कर्वेचर तुम्हारा कम होगा, ठीक है ना, जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर कम होगा वहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर जहां पर कम होगा वहां पर चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी। और हम लोग जानते हैं, हम लोग जानते हैं कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है उसकी वैल्यू होती है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. याद करो मैंने ये फॉर्मूला आप लोगों को निकाल के दिखाया था। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो हम लोग देख सकते हैं इस तरीके से, electric field is directly proportional to sigma, मतलब चार्ज डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी, चार्ज डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, उतनी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, ठीक है ना। हाँ, तो मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि जैसे जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर तुम्हारी कम होगी, ठीक है, जहां पर जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर तुम्हारी कम होगी, छोटी होगी, ठीक है, वहां पर वहां पर एरिया भी कम होगा, ठीक है। और जहां पर रेडियस ऑफ कर्वेचर तुम्हारी ज्यादा होगी, जैसे कि यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया ही है कि इस वाले सेक्शन में जैसे देखो, इसका मैं नाम दे रहा हूँ आप लोगों को सी, इसका नाम दे रहा हूँ ए, इसका नाम दे रहा हूँ बी। तो यहाँ पर अगर मैं तुम लोगों से एक चीज पूछूं कि एक चीज मुझे बताइए, इसमें से कौन से कौन से वाले सेक्शन में, इसमें कौन से वाले सेक्शन में ए बी या सी, कौन से वाले सेक्शन में रेडियस ऑफ कर्वेचर ज्यादा है, सबसे ज्यादा है? तो सबसे ज्यादा रेडियस ऑफ कर्वेचर आप देखेंगे इस वाले सेक्शन में है, बी वाले सेक्शन में, ठीक है ना। तो बी वाला जो सेक्शन है, बी वाले सेक्शन के रेडियस ऑफ कर्वेचर सबसे ज्यादा है। कैसे, आप ध्यान से देखिएगा, ये वाला जो पूरा सेक्शन है ना, अगर हम लोग ऐसे करके एक सर्किल बना दें ऐसे ऐसे करके, तो इसी सर्किल की जो रेडियस होगी ना, यही तुम्हारी रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाएगी बी, ये वाली है कि नहीं, ये वाली तुम्हारी रेडियस ऑफ कर्वेचर बी, ये कहलाएगी तुम्हारी बी वाले सेक्शन की रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है ना। और अगर हम लोग यहाँ पर देखें जरा ध्यान से ऐसे करके, आ, इस तरीके से अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पर, तो ये वाला जो सेक्शन तुम्हारा बनता है, ये वाला इस तरीके से, तो ये वाला जो सेक्शन तुम्हारा बनता है, इसकी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है वो तुम्हारी कहलाती है आर ए, ठीक है ना। और यहाँ पर देखो जरा ध्यान से, ये जो तुम्हारा तीसरा जो सेक्शन बन के आता है यहाँ पर ये वाला, तो ये वाला जो तुम्हारा सेक्शन बन के आता है इस तरीके से, इसकी जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी वो हो जाएगी तुम्हारी आर सी। तो सबसे कम रेडियस ऑफ कर्वेचर कहाँ पर है, ठीक है ना, तो सबसे कम रेडियस ऑफ कर्वेचर है तुम्हारी सी वाले पॉइंट पर। तो सी वाले पॉइंट पर रेडियस ऑफ कर्वेचर सबसे कम है, इसका मतलब मैं यहाँ पर इस तरीके से लिखूंगा, सबसे ज्यादा रेडियस ऑफ कर्वेचर है बी पर, और उससे कम है रेडियस ऑफ कर्वेचर तुम्हारी किससे, ए पर, और तुम्हारा सबसे कम है रेडियस ऑफ कर्वेचर सी पर। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर जितना कम होगा एरिया भी वहां पर उतना ही कम होगा। तो इसका मतलब ए ऑफ इसको, इसका मतलब इसको हम लोग सिग्मा एरिया कम होगा तो सिग्मा की वैल्यू ज्यादा होगी, इसका मतलब ये हो जाएगा उल्टा क्रम इसका चलेगा ऐसे करके, ठीक है ना, उल्टा क्रम तुम्हारा चलेगा सिग्मा ए और ये तुम्हारा हो जाएगा सिग्मा बी। तो ये तुम्हारी हो गई चार्ज डेंसिटी। तो sigma is the charge density, इसका तुम्हारा जो ये जो क्रम चलेगा ना वो तुम्हारा ऐसे चलेगा, ठीक है ना। तो चार्ज डेंसिटी हम लोगों को पता चल गई कि चार्ज डेंसिटी तुम्हारी जो होती है वो सरफेस पे अलग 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 होती है, ठीक है। हाँ हाँ रिचा, ये अलग पॉइंट है, ये मतलब जैसे मैंने आप लोगों को बताया था ना कि electrostatics ऑफ कंडक्टर्स, तो जिसमें मैंने आपको कई सारे पॉइंट्स बताए थे जिनमें से ये सिक्स्थ पॉइंट है, और मैंने आपको इससे पहले वाला जो पॉइंट है कि इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड वाला कॉन्सेप्ट, मतलब electric field inside the conductors, outside the conductors, तो वो वाला पॉइंट मैंने आपको पढ़ने के लिए बोला था गॉस वाली थ्योरम में, जब मैंने आप लोगों को प्लेट के इस तरफ, प्लेट के उस तरफ, प्लेटों के बीच में मैंने आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी निकाल के दिखाई थी। याद करो सरफेस चार्ज डेंसिटी वाला कॉन्सेप्ट और एप्सिलॉन not वाला कॉन्सेप्ट, तो वहां से वो चीज आप लोगों को वापस वहीं से पढ़ लेनी थी, क्योंकि वहां पर हम लोगों ने ऑलरेडी मेटालिक कंडक्टर ही लिया हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। अगर कभी भी आईआईटी जेई के पेपर में या नीट के पेपर में आप लोगों से इस तरीके का क्वेश्चन पूछता है कि बताइए कि इलेक्ट्रिक फील्ड सबसे ज्यादा कहां पर होगी, तो आप लोग यहां से सटाक से जवाब दे सकते हैं, आप लोग सटाक से जवाब दे सकते हैं। इसका उल्टा पलट दो, रेडियस ऑफ कर्वेचर ऑब्वियस सी बात है, इसका मतलब ये हो जाएगा कि यहां पर एरिया एट सी ये तुम्हारा सबसे कम होगा, एरिया एट ए, और यहां पर तुम्हारा हो जाएगा एरिया एट B, ठीक है ना। तो एरिया अगर तुम्हारा सबसे कम है इसका मतलब ये हो जाएगा तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड एट सी ये तुम्हारे सबसे ज़्यादा हो जाएगी, और यहाँ पर हो जाएगा तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए ये तुम्हारा उसके बीच में, और ये तुम्हारा electric field at electric field at B, इस तरीके से, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे करके हम लोग इसको ऐसे ऐसे करते हैं यूं करके। तो I hope so कि आप लोग ये चीज़ समझ गए होंगे, है ना। तो इस तरीके से हम लोग इसको जवाब देते हैं। क्लियर? हाँ सर, अगर एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड दे सकता है मतलब मैं यही हूँ। हाँ नहीं गौरव, ऑफ नहीं है उसका, इसके बाद में उसका चलता है, ठीक है। चलिए तो आप लोग ये चीज़ नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि चलिए पहले आप फोटो बना लीजिए ये सारी, ठीक है। आप लोग फोटो बना लीजिए, फिर उसके बाद में हम आगे कंडक्ट करते हैं कंडक्ट। अरे अमन मैं लाइव हूँ, कैसी बात करते हो। हाँ रिप्ले नहीं रिप्लाई होता है। हाँ हाँ ठीक है, रिप्ले नहीं है रिप्लाई होता है। अमन फोटो बनाओ जल्दी, फोटो बनाओ। हम्म।
हाँ गौरव, हाँ गौरव, मैथ के टीचर आए हुए हैं, मेरे सामने ही बैठे हुए हैं, ठीक है, टेंशन मत लो, ठीक है, तुम्हें तुम्हें हम पढ़वा देंगे, टेंशन मत लो। हाँ तो ये हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज़ तुम्हारी यहाँ पर प्रूफ हो जाती है कि हर जगह पर कोई भी बॉडी जब इस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड में रखी जाती है तो उसमें चार्जेस इंड्यूस होते हैं उसके सरफेस पे, उसके सरफेस पे चार्ज इंड्यूस होते हैं तो आ, क्या बोलते हैं कि चार्ज डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी अलग अलग होने की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो तुम्हारी ऐसे। अच्छा देखो, अब यही चीज़ अगर तुम्हारा मान लो मेंस के पेपर में आ जाए तुम्हारा, ठीक है, तो उसमें वो कैसे पूछेगा तुमसे, एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है। सपोज that मान लो यहाँ पर वो एरो बना देता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी दिखाता है। सपोज that एक, एक एरो उसने यहाँ पर ऐसे करके बना दिया, ठीक है, और एक एरो उसने यहाँ पर ऐसे करके बना दिया, एक एरो उसने यहाँ पर ऐसे करके बना दिया। तो बताओ मुझे, क्या ये सही बने हैं एरो? क्या ये एरो सही बने हैं? ध्यान से देख के मुझे बताना, क्या ये एरो बिल्कुल सही बने हैं? मतलब मैग्नीट्यूड वाइज, डायरेक्शन वाइज सारी चीजें, क्या ये एरो सही बने हैं बताओ। इस तरीके से एक यहाँ पर बना दिया, ठीक है, और एक हमने यहाँ पर ऐसे करके, ऐसे करके, यहाँ पर ऐसे करके बना दिया, ओ एक हमने यहाँ पर ऐसे करके बना दिया। तो देखो यहाँ पर क्या है ना, ध्यान से देखना, ये एरो बिल्कुल मैंने सही बनाए हुए हैं। उसका रीजन है क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी तुम्हारी कम होगी, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की जो इंटेंसिटी होगी वो तुम्हारी कम है, ठीक है ना। So this arrow will represent the value of E B, ठीक है ना, ये ई बी को रिप्रेजेंट करेगा और ये तुम्हारा ई सी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है ना, और ये वाला तुम्हारा ई ए को रिप्रेजेंट करेगा। तो इस तरीके से याद रखना, आपके फोटो बना करके भी वो लोग क्वेश्चन दाग सकते हैं, ठीक है ना। हम्म, ठीक है। चार्ज मूव करेगा तो करंट बहने लगेगी, बट इलेक्ट्रोस्टैटिक में करंट, हाँ इलेक्ट्रोस्टैटिक का मतलब ही होता है स्टैटिक, स्टैटिक का मतलब होता है कि रेस्ट में, तो चार्ज रेस्ट में है इसमें, ठीक है, मगर जब कभी भी रास्ता अगर बनेगा चार्ज के फ्लो करने का तो करंट भी फ्लो करेगी, ठीक है। चलिए, तो ये चीज हमारी हो गई यहाँ पर। अब हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। मुझे ये बताओ, इतनी चीज क्लियर हो गई? इसकी जो भी थियरी है, जो भी इसके बाद जो थियरी लिखी जाती है वो आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएगी, ठीक है, वो आपको इसी पीडीएफ में मिल जाएगी, एप्लीकेशन में मैं अपलोड कर दूंगा इसी क्लास के बाद, ठीक है। चलिए आगे की तरफ हम लोग आते हैं। देखिएगा dielectrics एंड Polarization. अब बात आती है डाइलेक्ट्रिक क्या होते हैं और Polarization क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज मैं आपको बताऊं कि डाइलेक्ट्रिक मटेरियल्स, जैसे मैंने आपको बताए थे दो तरीके के मटेरियल्स, एक कंडक्टर और तुम्हारा एक इंसुलेटर, ठीक है। हालांकि सेमीकंडक्टर भी होते हैं, उनके बारे में हम लोग बाद में पढ़ेंगे। बट जब हम लोग बात करते हैं कंडक्टर्स की, तो कंडक्टर्स को हम लोगों ने याद करो, जो सबसे पहला पॉइंट था हम लोगों का, किसी कंडक्टर को मान लो जैसे कि किसी मेटल के टुकड़े को, मेटल का कोई टुकड़ा है कोई, ठीक है, हमने उसको किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, जैसे ये तुम्हारा कंडक्टर रखा हुआ है, ध्यान से देखो जरा पहला वाला फोटो, ध्यान से देखो सारे लोग, हम्म अमन शांति से देखो इधर। तो ये तुम्हारा मेटल का ये टुकड़ा यहाँ पर ऐसे करके रखा हुआ है और ये तुम्हारी एक एक्सटर्नल बाहरी वैद्युत क्षेत्र है। बाहरी वैद्युत क्षेत्र मतलब ऐसा समझ लो जैसे धूप, ठीक है, तुम धूप में कोई वस्तु रखते हो ना, बिल्कुल वैसे ही आकर के तुमने ऑलरेडी एक स्टेब्लिश्ड इलेक्ट्रिक फील्ड में तुमने यहाँ पर एक मेटालिक कंडक्टर रख दिया, मतलब मेटल का कोई टुकड़ा रख दिया। मैं तुम्हें हर बार ये चीज बोलता हूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड जब कभी भी ऐसे बनी हो तो समझ जाना कि इस तरफ कहीं पॉजिटिव रखा होगा और इस तरफ ये नेगेटिव की तरफ जा रहा होगा, ऐसा समझ जाना। तो बस तुमको करना क्या है, ये पॉजिटिव है अगर इस तरफ, तो तुमने यहाँ पर ये जो मेटल यहाँ पर रखी है, इस मेटल के अंदर होता क्या है कि जो तुम्हारे इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, वो गैसों के रूप में तुम्हारे जैसे गैसें इधर उधर इधर उधर रैंडमली इधर उधर मोशन करते रहते हैं ना इलेक्ट्रॉन्स, बिल्कुल वैसे ही, बिल्कुल जैसे गैसों के मॉलिक्यूल्स रैंडम मोशन करते हैं, बिल्कुल वैसे ही इस मेटल के टुकड़े के अंदर तुम्हारे जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो भी रैंडमली इधर उधर जिग जैग शेप में मतलब मोशन करते रहते हैं, ठीक है। मगर अमन अभी थोड़ा रुक जाओ, अभी हम तुम्हें अगर बताने लगेंगे ना तुम्हारा वहां वाला डाउट, तो यहाँ वाला ये कॉन्सेप्ट छूट जाएगा अभी, समझे। वो हमसे तुम फोन करके बाद में पूछ लेना, कल दिन में, कल दिन में पूछ लेना बारह बजे के बाद। हम्म तो मैं तुमसे बात कर रहा था कि यहाँ पर ये जो मेटल का टुकड़ा है, मेटल के टुकड़े को जब तुमने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा तो इस पॉजिटिव की ओर कौन अट्रैक्ट होगा, इलेक्ट्रॉन। वो इलेक्ट्रॉन तुम्हारे इस तरफ शिफ्ट हो जाएंगे ऐसे करके। ये इलेक्ट्रॉन बिल्कुल वैसे ही शिफ्ट होंगे जैसे कि ये समझ लो कि यहाँ पर मिठाई रखी हुई है और ये मक्खियां आकर के भनभनाने लगी हैं, ठीक है ना। और मक्खियां बेचारी भनभनाने ऐसे लगी हैं कि मक्खियां इससे बाहर नहीं जा सकती। क्यों नहीं जा सकती? क्योंकि यहाँ पर जाली लगी है। बिल्कुल वैसे ही मेटल में, मेटल के टुकड़े में इलेक्ट्रॉन कभी भी मेटल को छोड़ करके बाहर नहीं जा सकते, वो रहेंगे मेटल के टुकड़े के अंदर ही, मगर वो आ जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे एक ही जगह पर। तो जब वो इस तरीके से यहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं तो हम लोग इनको बोलते हैं ये इलेक्ट्रॉन का क्लाउड है। क्या है? इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इनको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रॉनों का, इलेक्ट्रॉनों के बादल, ठीक है। तो जब तुम्हारे नेगेटिव इस तरफ इकट्ठे हो जाते हैं तो तुम्हारे ये पॉजिटिव इधर बन जाते हैं, सारे के सारे तुम्हारे इधर पॉजिटिव बन जाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से इसको बोलते हैं, इसी घटना को हम लोग बोलते हैं polarization, इसी घटना को बोलते हैं, इसी इंसिडेंट को बोलते हैं polarization, मतलब ध्रुवीकरण, ठीक है ना। तो बिल्कुल वैसे समझ लो जैसे कि, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम तुम्हें एक बढ़िया सी चीज दिखाते हैं यहाँ पर, ऐसे करके, ऐसे करके मान लो, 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 मान लो तुम्हारा ऐसे करके, ओ हो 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 हो, हम्म, ऐसे करके मान लो, ऐसे करके, ऐसे, हाँ, ऐसे करके तुम्हारा एक ये है, और मान लो ऐसे करके तुम्हारा एक ये है, ऐसे करके, ओहो, ऐसे करके ये एक ये है तुम्हारा, ऐसे करके, हम्म, ऐसे करके, हाँ। अब आप जरा ध्यान से देखिएगा एक मिनट, हाँ देखिएगा, ये मान लीजिए कि कोई एटम है, ध्यान से समझना बच्चों, ये कोई एटम रखा हुआ है, ध्यान से समझना कि polarization क्या होता है वो जरा ध्यान से समझना। ये कोई एटम है, अभी ये बिल्कुल न्यूट्रल है, न्यूट्रल का मतलब इस पर कोई चार्ज नहीं है, मगर इसके अंदर दोनों चार्ज हैं, नेगेटिव भी है और पॉजिटिव भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, ऐसे एटम में से अगर हम लाल वाला, लाल का मतलब है तुम्हारा, ऐसे एक हम सिंबल समझ लेना यहाँ पर, सिंबल अगर जो तुम्हारा रेड कलर का है ना, रेड, वो समझ जाना तुम्हारा इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और जो तुम्हारा स्काई है ना, स्काई, वो समझ जाना तुम्हारा बाकी का एटम है, ठीक है।
तो अगर हम इसमें से इलेक्ट्रॉन हटा दें ऐसे करके, तो तुम्हारा बीच में क्या बन गया आकर के यहाँ पर, ये तुम्हारा क्या बन गया, पॉजिटिव रह गया यहाँ पर, ठीक है ना, पॉजिटिव। और अगर हम धीरे से ला करके इसको ऐसे करके रख देंगे यहाँ पर, तो ये तुम्हारा एटम हो जाएगा बिल्कुल न्यूट्रल। और जैसे हम इलेक्ट्रॉन को हटाएंगे तो तुम्हारा क्या बनेगा, ये। तो इलेक्ट्रॉन ही मूव करता है हमेशा, कभी ये वाला पोर्शन मूव नहीं करता है। क्यों? क्योंकि ये एटम है, ये पूरा का पूरा भारी है और ये जमे हुए हैं एक जगह पर, ये एक दूसरे से बॉन्डेड हैं, सारे के सारे मेटालिक बॉन्ड्स से जुड़े हुए हैं। मगर इलेक्ट्रॉन तुम्हारा कहीं भी घूम सकता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन थे ना वो तुम्हारे इधर आ गए, तो इसीलिए सारे पॉजिटिव उधर रह गए, ठीक है। इस तरीके से तुम्हारा ये हो जाता है। तो कभी भी अगर हम आपसे बोलें कि polarization हो रहा है, तो polarization का मतलब हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन जो पार्ट मूव कर सकते हैं, जो करियर होते हैं चार्ज के, वही तुम्हारे मूव करके एक तरफ आते हैं और बाकी दूसरी तरफ बने रह जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से तुम्हारे यहाँ पर चार्जेस अंदर डेवलप हो गए। जब ये चार्ज इस तरीके से अंदर अंदर डेवलप हो जाते हैं तो हम लोग एक चीज देखते हैं, जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड तुम्हारी एक इस मेटल के टुकड़े के अंदर सेट हो जाती है, एक नई इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर बन जाती है ई इन, उसकी डायरेक्शन तुम्हारी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होती है, ठीक है। और जो तुम्हारी ई नॉट थी, ई नॉट, ये जो तुम्हारी ई नॉट बनी हुई है ना, ये वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसको बोलते हैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, इसको बोलते हैं हम लोग एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इस मेटल के टुकड़े के अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ है, मगर जो इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड है मेटल के अंदर वो तुम्हारी उसके अपोजिट में है। तो ये दोनों एक दूसरे का अपोज करते हैं। शुरुआत में जैसे ही आप ये टुकड़ा रखेंगे तो ई इन की वैल्यू ई नॉट की वैल्यू के बराबर नहीं होती है, मगर धीरे धीरे क्या होता है, कुछ समय में, वो समय भी बहुत कम होता है, ठीक है, कुछ समय में ई नॉट की वैल्यू और ई इन की वैल्यू दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाती हैं, मतलब मैग्नीट्यूड वाइज इक्वल हो जाती हैं, but direction will always remain opposite to each other, वो दोनों रहेंगे एक दूसरे के अपोजिट। तो इस तरीके से कुछ ही समय में ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे को मेटल के अंदर कैंसिल आउट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इसके अंदर बनकर रेडी होती है मेटल के टुकड़े के अंदर जीरो हो जाती है। तो इसीलिए किसी भी मेटल के अंदर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो जीरो होती है, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग आते हैं डाइलेक्ट्रिक पर, तो थोड़ा सा डाइलेक्ट्रिक की बात कर लेते हैं। अभी यहाँ पर हम लोग लौट के आएंगे, ये चीज मेरी समझिएगा। अभी हम लोग यहाँ पर लौट करके आएंगे, इसके पहले हम लोग समझ लेते हैं जरा। यहाँ पर देखिएगा, डाइलेक्ट्रिक मटेरियल्स जो होते हैं ना, वो एक्चुअली में नॉन कंडक्टिंग सब्सटेंसेस होते हैं। नॉन कंडक्टिंग सब्सटेंसेस, देखिए कंडक्टिंग सब्सटेंसेस मींस जैसे कि मेटल्स, मेटल्स तुम्हारा इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करती हैं, वो इलेक्ट्रिकल इफेक्ट को फ्लो करवा देती है, वो इलेक्ट्रिकल इफेक्ट को फ्लो करवा देती है मेटल। बट जो नॉन कंडक्टिंग मटेरियल होते हैं, मतलब नॉन कंडक्टिंग मटेरियल तो तुम्हारे दो तरीके के हो सकते हैं, जैसे कि एक तुम्हारा पोलर होता है और एक तुम्हारा नॉन पोलर होता है, ठीक है। एक पोलर और एक नॉन पोलर। नॉन पोलर मतलब एकदम सख्त लौंडा, ठीक है ना, पोलराइज ही नहीं हो सकता, उसके अंदर कोई भी इमोशंस तुम जगा ही नहीं सकते, कितना भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लाके खड़ा कर दो, वो उसके अंदर कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, कोई polarization, कोई दया भावना उसके अंदर प्रेम कुछ नहीं आएगा। मगर पोलर होता है ना, ये सॉफ्ट लौंडा होता है, तो इसको अगर जरा भी इलेक्ट्रिक फील्ड में आप ला करके रख देते हैं, बेचारा पोलराइज हो जाता है, मतलब दया भावना आ जाती है इसके अंदर, है ना।
तो ये वही पोलर होते हैं जिनमें दो पोल डेवलप हो जाते हैं, जिनमें इलेक्ट्रॉन क्लाउड शिफ्ट हो जाते हैं एक तरफ और एक तरफ तुम्हारे पॉजिटिव बने रहते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारे नॉन, ये पोलर और ये नॉन पोलर, मगर इनके कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं। जैसे मान लो पोलर की अगर हम लोग बात करें तो तेल लगा हुआ कागज, कागज में अगर आप तेल भिगो दो या कागज को मोम में भिगो दो, मोम बोले तो वैक्स, ठीक है, तो ऐसी चीजों को हम लोग पोलराइज्ड कर सकते हैं, तो इनको बोलते हैं हम लोग पोलर नॉन कंडक्टिंग सब्सटेंसेस। कागज, तेल लगा हुआ कागज कभी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है, मगर जब कभी भी तेल लगे हुए कागज के टुकड़े को अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो उसके दो, दोनों सिरों पर, दोनों परतों पे अपने आप एक पर पॉजिटिव और एक पर नेगेटिव चार्ज अपने आप डेवलप हो जाएगा, ठीक है ना। और जो तुम्हारा नॉन पोलर होता है, नॉन पोलर, नॉन पोलर बोले तो जैसे कि तुम्हारी मान लीजिए कि ईंट हो गई, कांच हो गया, ठीक है, इनमें चार्जेस पोलराइज हो ही नहीं पाते जल्दी, इनमें, इनमें चार्जेस पोलराइज हो ही नहीं पाते, तो इनको बोलते हैं नॉन पोलर। और नॉन पोलर की जो डेफिनेशन होती है, नॉन पोलर की जो डेफिनेशन होती है सिंपल सी कि molecules whose positive and negative charges coincide, मतलब जिसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एक ही जगह पर बने रहते हैं, बिल्कुल एकदम करण अर्जुन की तरह बिल्कुल एक ही साथ एक ही जगह रहेंगे, नहीं तो रहेंगे नहीं, ठीक है। तो वो तुम्हारे नॉन पोलर होते हैं। मगर पोलर वो हो जाते हैं, वो पोलर होते हैं जिनके जरा भी थोड़े थोड़े से चार्जेस डिस्टेंस पर आ जाते हैं, ठीक है। मान लो ऐसे करके तुम्हारा ये एटम है, मगर जब कभी भी इस एटम को इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया गया, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया गया, तो ये तुम्हारा कुछ इस तरीके से हो गया, ऐसे ऐसे करके, ठीक है ना, इस तरीके से ये तुम्हारा पोलराइज हो गया, ऐसे करके ये तुम्हारा पोलराइज हो गया, ऐसे करके, ठीक है ना, मेरी बात समझ रहे हो। तो इस तरीके से ये तुम्हारा पॉजिटिव हो गया, ये तुम्हारा नेगेटिव हो गया, ऐसे तुम्हारा एक पोल बन जाता है, मतलब एक डाइपोल बन जाता है। तो ये तुम्हारा जब जैसे ही तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाता है तो ये तुम्हारा यहाँ पर एक डाइपोल बन जाता है इस तरीके से, ठीक है ना, इसको बोल देते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक डाइपोल। तो जो पोलर होते हैं, पोलर, पोलर मटेरियल्स होते हैं, पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो तुम्हारे एक इलेक्ट्रिक डाइपोल की तरह भी काम करने लगते हैं, वो तुम्हारे एक इलेक्ट्रिक डाइपोल की तरह भी काम लग, काम करने लगते हैं, ठीक है ना। जबकि इनमें ऐसा नहीं होता, जबकि इनमें ऐसा नहीं होता। अगर हम मान लीजिए इसको अगर ऐसे करके रखे हुए हैं यहाँ पर, ऐसे करके अगर हम लोग इसको यहाँ पर रखे हुए हैं और इसको अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में भी अगर ला करके ऐसे करके रख दो, इलेक्ट्रिक फील्ड में भी ला करके अगर आप ऐसे करके रख दोगे ना, ऐसे करके, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में भी ये ऐसे ही बने रहेंगे, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में ही ऐसे ही बने रहेंगे, ठीक है ना। इसके अंदर polarization पॉसिबल नहीं होता है, तो इनको हम लोग बोलते हैं क्या, नॉन पोलर। तो नॉन कंडक्टिंग सब्सटेंसेस, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, नॉन कंडक्टिंग ये कंडक्ट नहीं करते हैं, बस इनमें इलेक्ट्रॉन कभी भी मतलब जो है फ्लो नहीं कर सकते, ये अपने ही एटम में रह करके सिर्फ अपने बाउंड्री के अंदर रहते हैं, अपने एटम को छोड़ करके ये किसी दूसरे एटम के पास नहीं जाते, ठीक है। तो इस तरीके से, इस तरीके से जो होता है ना, ये तुम्हारे कंडक्ट नहीं कर पाते हैं, तो ये तुम्हारे कहलाते हैं dielectrics, ठीक है। तो जो हमारे जो तुम्हारे dielectrics में ये वाली चीज यूज होती है, ये वाला तुम्हारा डाइलेक्ट्रिक कहलाता है पोलर, ठीक है ना, ये तुम्हारा डाइलेक्ट्रिक कहलाता है, बट ये वाला तुम्हारा डाइलेक्ट्रिक नहीं कहलाता। ये इसलिए नहीं डाइलेक्ट्रिक कहलाता क्योंकि इसमें तो डाई का मतलब दो, इलेक्ट्रिक का मतलब पोल, इलेक्ट्रिक पोल्स, तो दो पोल्स इसमें कभी जनरेट ही नहीं हो पाते, मगर इसमें जनरेट हो जाते हैं। I hope so कि आप लोगों को ये चीज क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना।
जितेंद्र कह रहे हैं हिंदी में, राइट, हिंदी में जितेंद्र हमने आपको एक किताब बताई थी जिसका नाम है कुमार मित्तल, तो जो है, और मैंने इंग्लिश मीडियम वालों को एक बुक बताई थी जिसका नाम है एबीसी पब्लिकेशन की बुक, ठीक है। तो मैंने पढ़ने के लिए मैंने आपको ये भी बोला था कि जब जब मैं पढ़ाऊंगा जो जो चीज़, वही वही चीज़ आप लोगों को पढ़नी भी है, सेल्फ सेल्फ से लिखना है, क्योंकि सिलेबस ट्वेल्थ का बहुत ज़्यादा होता है, बहुत डीप में होता है। अगर अच्छे तरीके से हमसे पढ़ना चाहोगे तो हमसे यहाँ पर लिखवाने की कोशिश कम करो और पढ़ने की और लिखने की कोशिश ज़्यादा करो। हालांकि मैं क्लास के दौरान आप लोगों को बहुत ज़्यादा लिखवा के, मतलब लिख, लिखूंगा नहीं मैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर मैं लिखूंगा ना तो समझाने से ज़्यादा लिखने में टाइम चला जाएगा, और लिखा हुआ मटेरियल मैं आपको बाद में दे सकता हूँ, क्लास में नहीं लिखूंगा उतना, क्यों, इसमें आपका नुकसान होगा इसमें, समझे ना ना बच्चा लोग। हम्म, तो ये चीज़ होती है। तो हम लोग वापस आ जाते हैं यहाँ पर, तो वापस आ जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर अभी बोला था कि इलेक्ट्रिक कंडक्टर, तुम्हारा कंडक्टर के अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड तुम्हारी जीरो होती है, वो कैसे होती है वो हमने आपको बता दिया। मगर जब हम लोग किसी डाइलेक्ट्रिक मटेरियल को रख देते हैं, डाइलेक्ट्रिक मटेरियल को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं एक्सटर्नल में, तो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते ही होता क्या है, जैसे कि हमने आपको पहले ही बोला था कि इसमें चार्जेस पोलराइज होने लगते हैं, इसमें चार्जेस पोलराइज हो जाते हैं, ऐसे करके इधर आ जाते हैं, ऐसे करके, ठीक है ना, ये तुम्हारे ऐसे करके इधर आ जाते हैं, यूं करके, यूं करके, यूं करके, ठीक है ना, यूं करके और ये यूं करके। तो इस तरीके से तुम्हारे इधर नेगेटिव और इधर तुम्हारे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। तो ये एक इसके अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाती है ई इन, और एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड तो तुम जान ही रहे हो, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड तुम्हारी ई नॉट पहले से थी, है ना, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है नेट, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, वो तुम्हारा नॉन जीरो होती है। मगर एक चीज याद रखना, यहाँ पर जो होती है ना तुम्हारी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज्यादा और इसके अपोजिशन में जो अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होती है वो वाली उसकी वैल्यू होती है थोड़ी सी कम। तो जो तुम्हारी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो निकल के आती है वो हो जाती है इन दोनों से कम, ठीक है ना। वो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाती है, वो मतलब घट के आती है, रिड्यूस होकर के जाती है। तो अंदर वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को नल नहीं कर पाती है, बिल्कुल जीरो नहीं कर पाती है, बल्कि उसकी वैल्यू को थोड़ा रिड्यूस कर देती है। इसी वजह से इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर ये हो जाता है, इसके अंदर क्या हो जाता है, इसके अंदर जो तुम्हारे ढेर सारे जो मॉलिक्यूल्स हैं, इसके अंदर जो तुम्हारे ढेर सारे मॉलिक्यूल्स हैं वो तुम्हारे कुछ इस तरीके का रूप धारण कर लेते हैं, इस तरीके का कुछ रूप धारण कर लेते हैं ऐसे ऐसे करके, ठीक है ना, मेरी बात को समझिएगा, ऐसे ऐसे करके, इस तरीके का ऐसे ऐसे करके कुछ रूप धारण कर लेते हैं, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है ना। हाँ चलिए ठीक है। अब आप ये चीज समझिए, देखिए जनरली क्या होता है कि इसमें ऐसे ऐसे करके, ये ऐसे करके तुम्हारे जो इलेक्ट्रिक, एक सेकेंड, हम्म, ऐसे करके तुम्हारे जो ये इलेक्ट्रिक डाइपोल इसके अंदर अपने आप बन जाते हैं, ऐसे करके ये तुम्हारे इलेक्ट्रिक डाइपोल्स बन जाते हैं ऐसे करके, और ये जो इलेक्ट्रिक डाइपोल बनते हैं ना ये बिल्कुल एकदम अलाइन हो जाते हैं एक दूसरे के, ऐसे करके, ठीक है ना।
तो इस तरीके से, तो यहाँ पर तुम्हारा नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, तो यहाँ पर तुम्हारा बन जाएगा कैसे, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव, ठीक है ना, ऐसे करके। तो जरा आप ध्यान से देखो ऐसे करके, ये जो तुम्हारे इस तरीके के जो तुम्हारा अंदर जो होते हैं ना, ये मॉलिक्यूल्स, अंदर वाले जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कुछ इस तरीके से पोलराइज्ड हो जाते हैं, ठीक है ना। So these are the polarised molecules. ये बिल्कुल अमीबा का आपने देखा होगा ना, अमीबा, बिल्कुल अमीबा की तरह हो जाते हैं ये चीज, ये दोनों, ठीक है ना। So these are the polarised molecules. ये इस तरीके से पोलराइज हो जाते हैं और ये क्या हो जाते हैं, एकदम अलाइन हो जाते हैं, सीधे हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे अंदर कई सारे इलेक्ट्रिक डाइपोल बन जाते हैं। तो इसके अंदर कई सारे इलेक्ट्रिक डाइपोल बन जाते हैं और ये इलेक्ट्रिक डाइपोल कुछ इस तरीके से बनते हैं। अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला नेगेटिव, ये वाला तुम्हारा पॉजिटिव इस वाले नेगेटिव से अट्रैक्ट हो जाता है, ये वाला पॉजिटिव इस वाले नेगेटिव से अट्रैक्ट हो जाता है, ये वाला पॉजिटिव इस वाले से अट्रैक्ट, ये वाला पॉजिटिव इस वाले से नेगेटिव से अट्रैक्ट, ये वाला पॉजिटिव इस वाले से, ये वाला पॉजिटिव इस वाले नेगेटिव से अट्रैक्ट। तो यहाँ पर जो बेचारा तुम्हारा अकेला बचा है, तन्हा तन्हा कौन बचा है, तन्हा तन्हा कौन बचा है, यहाँ पर तन्हा तन्हा ये बचे हैं नेगेटिव, ये तुम्हारे बचे हैं कौन, तन्हा तन्हा। ध्यान से देखो, ये तुम्हारे नेगेटिव इधर तन्हा तन्हा बचे हैं और तुम्हारा, अरे हम्म हम्म, और तुम्हारा इधर और तुम्हारा दूसरा तन्हा कौन बचा, इधर वाला तुम्हारा पॉजिटिव तन्हा बचा है ये, ठीक है ना, इस तरीके से। तो तुम्हारा जो नेट, तुम्हारा जो नेट बन के आता है ना डायग्राम, तो तुम्हारा नेट डायग्राम कुछ इस तरीके से बन के आता है, ऐसे करके, ऐसे करके तुम्हारा डायग्राम, डायग्राम नेट तुम्हारा डायग्राम आता है, जिसमें एक तरफ सिर्फ नेगेटिव और एक तरफ सिर्फ पॉजिटिव बचते हैं। तो ये चीज रहती है। तो I hope so कि आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी कि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखने पर डाइलेक्ट्रिक को क्या चेंजेस उसके अंदर आते हैं और अगर मेटल को हम लोग रख देते हैं तो क्या चेंजेस आते हैं। तो इसके अंदर तुम्हारी एक नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बची रह जाती है, ठीक है ना। इसके अंदर तुम्हारी एक नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बची रह जाती है, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, इसको हम लोग इस तरीके से कह सकते हैं ई नेट, ठीक है ना, E net, and this will be equal to E net, this will be equal to E naught, E naught minus E in, ठीक है ना, इस तरीके से। तो तुम्हारी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और इसकी जो डायरेक्शन तुम्हारी होगी वो तुम्हारी होगी ऐसे करके, इसकी जो डायरेक्शन होगी तुम्हारी वो होगी ऐसे करके, ये तुम्हारी ई नेट हो जाएगी, ठीक, इस तरीके से। तो I hope so कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। आज का ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ये जरूरी था तुम्हें जानना। Divya Gangwar good evening, good evening. हम्म, ठीक है। तो इसकी जो थ्योरी है वो मैं आप लोगों को लिख करके इसी पीडीएफ में दे दूंगा। ये पीडीएफ आप लोग सुबह एप्लीकेशन से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज की जो अभी की जो क्लास है वो हम लोग अभी यहीं पर एंड करेंगे और कल हम लोग इसके आगे की चीज़ कंटिन्यू करेंगे। देखते हैं जरा कि कल हमारा कौन सा टॉपिक आता है तुम्हारा। हाँ, कल तुम्हारा ये चीज़ हो गया dielectrics and electric polarization, electric polarization effective, hmm, ये तो मैंने बता ही दिया, चलिए ठीक है। और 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 हम्म कल इसी पे थोड़ी सी चर्चा हम लोग और करेंगे। और डायपोल मोमेंट, जैसे कि मैंने यहाँ पर बोला कि तुम्हारे जो इलेक्ट्रिक डायपोल होते हैं ये जनरेट हो जाते हैं, तो तुम्हारा इलेक्ट्रिक डायपोल इनके जनरेट हो जाने के कारण यहाँ पर क्या डायपोल मोमेंट होगा वो सब चीज़ें हम लोग कल सीखेंगे, ठीक है। तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care. और हाँ, सेल्फ स्टडी जरूर करते रहना। जो मैंने आपको हेडिंग बताई थी electrostatics ऑफ कंडक्टर्स, ये उसी के अंतर्गत था, छठवां पॉइंट था, जिसमें मैंने आपको इसके पांचवा वाला पॉइंट सेल्फ स्टडी से करने के लिए बोला था, याद रखिए ये चीज, ठीक है। तो कल आप ये सारे के सारे पॉइंट आप लोग पढ़ के आएंगे अपने आप, ठीक है। और एनसीईआरटी की बुक तुम्हारी ऑनलाइन गूगल पे अवेलेबल है, नहीं हो तो हमें बता देना, हम पीडीएफ तुम्हें दे देंगे, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक। चलो फिर आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.